Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है इसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाएगा, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और आशा करती हूँ कि आप सभी सुखी, स्वस्थ और एक पॉजिटिव सोच के साथ जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने अपनों का रख रहे होंगे ख्याल, है ना। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, और देखते हैं कि Aapka Sabra आपके virodhi या आपके shatru या आपके दुश्मनों पर क्या keher ढाएगा, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp number ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाएगा, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। सबसे पहला जो है वो है the empress. The empress की एनर्जी है। Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाएगा, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। तो यहाँ पर आ गया है डेथ का कार्ड। बहुत सारे कार्ड आए हैं यहाँ पे। जस्टिस का कार्ड मैं लूँगी, टेम्परेंस का कार्ड मैं लूँगी, सोर्ड्स का लूँगी एंड टू ऑफ कप्स। जितने गिरे हैं सारे ले लीजिए। तो आपके shatru, Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाएगा, यहाँ पर है फाइव ऑफ सोर्ड्स। Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाएगा, queen of cups, page of cups, five of cups, strength. Aapka Sabra Aapke Shatruyon par konsa keher ढाने वाला है या ढाएगा, ये हम देखेंगे। द सन का कार्ड है, नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है, एक और कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स।
Bottom of the deck seven of cups. यहाँ पर जो ओवरऑल एनर्जी निकल कर आ रही है वो आपके शत्रुओं की है, सेवन ऑफ कप्स। बहुत कंफ्यूज एनर्जी में है, बहुत नेगेटिव एनर्जी में है आपके shatru. तो सबसे पहले बात करते हैं आपकी राशियों की, क्योंकि बहुत सारे लोग राशि के हिसाब से इस रीडिंग को देखते हैं। तो यहाँ पर आपकी राशि तुला हो सकती है, वृश्चिक हो सकती है, धनु हो सकती है, सिंह हो सकती है एंड वृष हो सकती है। कप्स एनर्जी बहुत ज़्यादा है, कर्क वृश्चिक मीन हो सकती है। ये जो साइन है ये आपका राइजिंग साइन हो सकता है, आपका सन साइन हो सकता है, या आपका मून साइन हो सकता है। ये आपका राइजिंग साइन हो सकता है, ये आपका सन साइन हो सकता है, या आपका मून साइन हो सकता है। आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ मार्च हो सकता है, नवंबर हो सकता है, अक्टूबर हो सकता है, फरवरी हो सकता है, मई हो सकता है, सितंबर हो सकता है, अगस्त हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं, जुलाई हो सकता है। तो बात करते हैं आपके शत्रुओं की एनर्जी। देखिए बहुत नेगेटिव एनर्जी, साथ साथ कंफ्यूज एनर्जी, एक चीज़ पर फोकस नहीं करना, स्कैटर्ड एनर्जी है आपके शत्रुओं की। नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बता रहा है कि इनको आपके बारे में कंफर्मिटी नहीं है। ये बार बार आपकी लाइफ में हो सकता है आते हो, पैचअप होता हो, फिर किसी ना किसी बात पर से विवाद होता हो या आपकी लाइफ से दूर चले जाते हो, या इनसे फिर से आपका जो है मनमुटाव हो जाता है। ये वो लोग हैं आपकी लाइफ में। यहाँ पर कुछ कार्ड्स और मैं लूँगी, ओरेकल कार्ड्स। फॉल्स पर्सन का कार्ड आ गया है। ये लोग जो है टोटली फॉल्स पर्सन है आपकी लाइफ में। कम्युनिटी, ये आपकी कम्युनिटी से हो सकते हैं, या आपके रिलेटिव हो सकते हैं, या आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, या एक ही जगह पर आप काम कर सकते हो, वर्क प्लेस के लोग हो सकते हैं। जुडिकेशन का कार्ड है, थीफ का कार्ड है, मैच्योर्ड वुमेन का कार्ड है, कॉफिन का कार्ड है एंड यहाँ पर दो कार्ड हैं, इम्प्रिजनमेंट का कार्ड है and bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है कंसर्न। तो यहाँ पर ये जो लोग हैं, देखिए आपकी लाइफ में आते हो जाते हो, बार बार आपसे जब भी आपसे मतलब निकलता हो, जब भी आपसे स्वार्थ निकलता हो या आपसे फिर से पैचअप करते हो, फिर से आपके साथ कंप्रोमाइज़ करते हो, बात करते हो और फिर किसी ना किसी विवाद के चलते आप लोग फिर अलग हो जाते हो, मतलब आपकी फिर से इन लोगों से दुश्मनी हो जाती है। ये उस तरह के लोग हो सकते हैं। तो देखिए Aapka Sabra Aapke Shatruyon par kya keher ढाएगा, क्योंकि हो सकता है आप बहुत patience लेवल आपका बहुत स्ट्रांग हो, आप बहुत sabr वाले इंसान हो। टेम्परेंस का कार्ड है, बहुत बैलेंस्ड एनर्जी हो, आप किसी भी कह सकते हैं किसी भी तरह के आपके अंदर छल कपट करने की आपके अंदर भावना ना हो किसी के प्रति, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बहुत पॉजिटिव हो सकते हो आप, बहुत एम्प्रेस का कार्ड आया है, बहुत केयरिंग हो सकते हो, बहुत नर्चरिंग हो सकते हो, बहुत काइंड हार्टेड हो सकते हो। आप लोगों पर बहुत जल्दी दया, दया खा जाते हो। कोई आपके सामने रोता है, कोई आपके सामने दुखी होता है, आप बहुत जल्दी पिघल जाते हो, तुरंत आप सब कुछ भूल जाते हो। कई बार आप ये भी भूल जाते हो कि इस इंसान ने आपके साथ क्या किया या इन लोगों ने आपके साथ क्या किया, पास्ट में इन लोगों ने क्या किया आपके साथ, ये सब चीज़ें आप भूल जाते हो क्योंकि आपके अंदर दया का भाव कूट कूट कर भरा हुआ है। इस कारण से आप तुरंत, कोई परेशान हुआ, कोई दुखी हुआ, किसी ने अपना दुखड़ा सुनाया या किसी ने अपनी परेशानी बताई, आप तुरंत उस इंसान पर दया खा जाते हो। आप सब कुछ भूल जाते हो कि इस इंसान ने पास्ट में आपके साथ क्या किया, इस इंसान ने पास्ट में आपके साथ क्या-क्या चालें चली, किस तरह से आपको धोखा दिया या किस तरह से आपको परेशानी में डाला। क्योंकि यहाँ पर कुछ लोगों के लिए इम्प्रिजनमेंट का कार्ड भी आ रहा है। हो सकता है इन लोगों की वजह से आपको इम्प्रिजनमेंट हुआ हो या बहुत स्टक हो गए हो, ये भी ये कार्ड बताता है। हो सकता है बहुत स्टक एनर्जी में आ गए हो, आप बहुत ट्रॉमा में चले गए हो, आप बहुत डिप्रेशन में चले गए हो, बहुत स्ट्रेस में आ गए हो इन लोगों की वजह से।
और ये जो लोग हैं इनका जो मतलब, मतलब इनकी जो सोच है वो थीफ वाली है। ये किसी भी तरह से किसी को भी चीट कर सकते हैं, धोखा दे सकते हैं किसी भी प्रकार का, ये उस, उस तरह के लोग हो सकते हैं। और हो सकता है कुछ लोगों के लिए ऐसा भी आ रहा है जुडिकेशन, इनके साथ आपका केस चल रहा हो, कोर्ट केस चल रहा हो। तो और ओवरऑल अगर मैं एनर्जी बोलूँ तो फॉल्स पर्सन है ये लोग। जो ये लोग दिखते हैं ना वो वैसे नहीं है, वो वाली इनकी एनर्जी है। मतलब ये जैसा दिखते हैं वैसे हैं नहीं, इनकी सोच बहुत नेगेटिव है। और इसी कारण से क्या होता है कि आप सब्र करके चलते हो, क्योंकि जो पॉजिटिव लोग होते हैं ना, जो अध्यात्म के मार्ग पे चलते हैं, या ये कह सकते हैं जो जिनको पता है कि अगर हम गलत कर्म करेंगे तो हमें उसका फल जो है मिलेगा कहीं ना कहीं से और कई गुना मिलेगा, जो इस बात को जानते हैं, जो आध्यात्मिक है, वो लोग क्या होता है सब्र करते हैं, वो हमेशा सब्र करके चलते हैं, वो किसी की गलती को माफ़ भी कर देते हैं। और उनकी ऐसी सोच होती है कि अगर कोई गलत कर रहा है तो ईश्वर जो है देखेगा, ईश्वर न्याय करेगा। वही वाली बात, जस्टिस का कार्ड है। तो आपने तो सब्र किया, आपने बहुत कुछ सहन किया, आपने उन सब चीज़ों को जो आपकी लाइफ में हुई, जो लोगों ने आपके साथ किया, धोखा किया, चाहे लोगों ने आपको बैक स्टेप किया, टू ऑफ कप्स का कार्ड है, मिलकर साथ मिलकर आपको बैक स्टेप किया, आपको धोखा दिया, तो उन चीज़ों पर आपने सब्र कर लिया। क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि उनसे इंसान बुराई नहीं ले सकता। जिस तरह से कहते हैं ना कि तालाब में मगर में मच्छ से बैर नहीं रख सकते, वो वाले, वो वाली बात यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर ये लोग इस तरह से हो सकते हैं कि इनसे पंगा लेना मतलब आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाना, क्योंकि यहाँ पर कॉफिन की भी एनर्जी है, है ना। तो हो सकता है आपने सब्र किया हो, हो सकता है आपने let go किया हो, आपने सारी चीज़ों को ईश्वर पर छोड़ दिया हो। तो सब्र जो होता है वो कभी जाया नहीं जाता, मतलब कभी भी ख़राब नहीं होता, या कहते हैं कि सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। तो अगर आपने सब्र किया है, ये सारी चीज़ें लोगों ने आपके साथ की और आप सब्र करके बैठ गए, तो डेफिनेटली उसका जो फल है वो उन लोगों के ऊपर वो कहर ढाएगा, वो कहर लेकर आएगा जो आप सोच भी नहीं सकते हैं।
अब वो क्या लेकर आएगा ये मैं इन कार्ड्स के थ्रू आपको बताने वाली हूँ। तो जो भी लोग ऐसा करते हैं ना, जो भी लोग सोचते हैं कि हम ही सब कुछ हैं, जो ईश्वर से नहीं डरते, जो ईश्वर के न्याय से नहीं डरते, जो किसी को धोखा देने से नहीं डरते, जो किसी का दिल दुखाने से नहीं डरते, इस तरह के जो लोग हैं उनको डेफिनेटली, क्योंकि यहाँ पर आ गया स्ट्रेंथ का कार्ड, सन का कार्ड, तो स्ट्रेंथ का कार्ड अगर हम देखें तो शक्ति का कार्ड है, माँ माता काली, माता भगवती का कार्ड है। तो माता काली जो है उनको अवश्य ही उनके जीवन में एक ऐसा कहर लेकर आती हैं जो कि इंसान सोच भी नहीं सकता, क्योंकि जहाँ हमारी सोच ख़त्म होती है ना, वहाँ ईश्वर की सोच स्टार्ट होती है या शुरू हो जाती है, वो वाली बात है। तो ईश्वर किस तरह से उनके जीवन में कहर ढाएगा ये तो वही लोग जान सकते हैं जो उन लोगों के आसपास हैं, क्योंकि आप जैसा कर्मा करोगे वैसा फल आपको तो भोगना ही है। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों आपको उसका दंड मिलेगा ही। और Maa kaali जो हैं उनको अवश्य ही दंड देंगी, क्योंकि Maa kaali जिसे हम शमशान वासिनी भी कहते हैं, जो शमशान में रहती हैं, और महाकाली भी हम कहते हैं। तो ये जो शक्ति है, ये जो देवी हैं, ये डेफिनेटली ऐसे लोगों के जीवन में कहर लेकर आएंगी। और वो कहर कैसा होगा? वो ऐसा कहर होगा कि वो उस गड्ढे में डूबते जाएंगे, डूबते जाएंगे। जैसे एक भंवर होता है ना, भंवर से इंसान कभी नहीं बच सकता। जो आपने पानी में भंवर देखी होगी जो गोल गोल घूमती है, अगर उसमें एक बार इंसान फंस जाए तो मौत उसकी निश्चित है, वो कभी भी बाहर नहीं आ सकता उस भंवर में से। तो इसी तरह से वो इंसान उस भंवर में फंसेगा और उसका अंत निश्चित है। तो यहाँ पर ये जो लोग हैं आपको धोखा देते हैं, सोचते हैं कि इनको कोई नहीं देख रहा है, अपने मन का धन करते हैं ये, और उसका दंड जो है Maa kaali उनके जीवन में ऐसा कहर लेकर आती हैं जो कि आप सोच भी नहीं सकते। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों को कि अचानक से बहुत भयानक सा एक्सीडेंट हुआ और सब ख़त्म, पूरा परिवार ख़त्म हो गया।
या किसी को बहुत ऐसी बीमारी हो गई जो लाइलाज थी, कई महीने लोग आपने देखे होंगे कि बिस्तर पर पड़े रहते हैं, उनको मोक्ष नहीं मिलता, मृत्यु नहीं मिलती, बहुत मुश्किल से उनको मृत्यु मिल पाती है। तो ये इसी तरह के लोग हैं, इनको Maa kaali इस तरह से दंड देती है। या फिर ऐसे लोगों के साथ में कोई नेगेटिव एनर्जी जो है आ जाती है, या ऐसे लोगों का सामना किसी ऐसी नकारात्मक शक्ति से हो जाता है जो कि उस इंसान का रहना, सोना, बैठना दुश्वार कर देता है। क्योंकि नेगेटिविटी कहाँ जाएगी, नेगेटिव चीज़ों पर ही सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी अट्रैक्ट होती है। इसलिए तो हम घर में कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ को बहुत लंबे समय तक जो है स्टोर करके मत रखो, साफ सफाई घर में करते रहो, कोई स्टक एनर्जी नहीं होनी चाहिए, है ना। क्योंकि जो स्टक एनर्जी होती है, एक जगह जो चीज़ पड़ी रहती है उसमें नेगेटिव एनर्जी स्टक होती रहती है, और जो नेगेटिव लोग होते हैं उनसे भी बहुत जल्दी अट्रैक्ट होती है नेगेटिव एनर्जी। क्योंकि ये ईश्वर का दंड है, ये भगवान का दंड है, क्योंकि किसी ना किसी तरह से तो भगवान उस इंसान को दंड देगा। तो आपने देखा ना कि किसी को सपने में बुरे सपने आने लगते हैं, काली छाया दिखाई देने लगती है, सपने में आके दुष्ट आत्माएं परेशान करने लगती हैं, या किसी इंसान को पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ का जो अनुभव होता है वो भी इसी चीज़ की सज़ा है। ये उस तरह के लोग हैं, हो सकता है इन्हें लोगों ने आपकी इज्जत भी हो सकता है, मतलब आपके बारे में ऐसी गॉसिप की हो या आपके बारे में ऐसी अफवाहें फैला रखी हो कि आपको बदनाम कर रखा हो सोसाइटी में या रिश्तेदारों में या रिलेटिव में, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन आपने तो sabr किया, इन लोगों ने चाहे आपके लिए कुछ भी फैलाया, कुछ भी अफवाहें फैलाई, कुछ भी गलत बातें आपके बारे में फैलाई, लेकिन आपने उस चीज़ का sabr रखा, आपने patience रखा, टेम्परेंस की एनर्जी बता रही है, आप पॉजिटिव रहे, आपने अपने कर्मों पर ध्यान दिया, आपने उनके कर्मों पर ध्यान नहीं दिया, और आप एक सकारात्मक सोच के साथ आज भी आगे बढ़ रहे हैं। और आप जानते हैं कि हम जैसा कर्म करेंगे वो कई गुना होकर हमको वापस आएगा। तो इस कारण से जो आपने sabr किया उसका फल जो है अब आपके विरोधियों को मिल रहा है, और वो फल जो है वो उनके जीवन में keher बनकर आ रहा है, keher ढा रहा है उनके जीवन में।
और देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमारे हाथ में नहीं होती। आपने देखा होगा ना कि कई लोगों को कुछ कुछ चीज़ें नेगेटिव स्पिरिट्स देखने लगते हैं, घर में आ जाते हैं या महसूस होने लगते हैं या सपनों में दिखने लगते हैं। तो वो क्या है? वो भी तो एक प्रकार का दंड है ना। वो भूत पिशाच प्रेत आत्माएं भी तो ईश्वर ने ही बनाई हैं। तो इस तरह से भी कई लोगों को जो है Maa kaali, माँ भगवती दंड देती हैं, जो किसी के साथ गलत करते हैं, जो किसी को परेशान करते हैं, जो किसी को दुखी करते हैं, जो किसी को खून के आंसू रुलाते हैं, उसको भी खून के आंसू तो रोना ही पड़ता है। और जब ईश्वर दंड देना शुरू करता है, जब ईश्वर कहर बरसाना शुरू करता है, तो इंसान किसी से बोल नहीं सकता, अंदर ही अंदर घुटता रहता है और परेशान होता रहता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि अच्छे कर्म करो। ये किस्मत क्या है, जो आपके जीवन में जो घटनाएं क्या होती हैं वो क्या हैं, वो आपके कर्मा ही हैं। जो आपने पिछले जन्म में कर्म करके आए हो वो ही आप इस जीवन में भोग रहे हो। अगर आपने अच्छे कर्म पिछले जन्म में किए हैं तो आपका जन्म अच्छे परिवार में होगा, आपके परिवार में अच्छे लोग आपको मिलेंगे, आपके जो कह सकते हैं कि आपके फ्रेंड सर्कल, हर इंसान आपको अच्छा मिलेगा, सपोर्ट करने के लिए तैयार रहेगा। लेकिन अगर आप पास्ट लाइफ में कोई गलत कर्मा करके आए हो तो उसका फल आपको इस जीवन में तो भोगना ही है, किसी ना किसी रूप में। वो इंसान आप आकर आपसे जो है अपने किए का, अपने ऊपर जो आपने उसके साथ किया उसका बदला ज़रूर लेता है। तो इसीलिए अगर आप चाहते हो कि नेक्स्ट जन्म आपका अच्छा हो, आपका आने वाला फ्यूचर अच्छा हो, तो आपको जो है कर्मा अच्छे करने हैं। किसी का दिल मत दुखाओ, किसी को ऐसे वचन मत बोलो कि वो इंसान बहुत दुखी हो जाए आपके एक शब्द से। अपनी बातों से, अपने कर्म से, अपने थॉट से किसी को भी किसी तरह का हमें जो है दुखी नहीं कर, करना है। अनजाने में अगर कोई गलती हो जाती है तो वो बात अलग है कि हम जानते ही नहीं है, अनजाने में हमारे से कोई गलत कार्य हो गया, कोई पाप कर्म हो गया, लेकिन जानबूझकर अगर आप किसी को परेशान करोगे, किसी को दुखी करोगे, तो डेफिनेटली उसका भोग तो आपको भोगना ही पड़ेगा, भुगतान। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।